एक blind girl के neighbor का murder हो जाता है, उसे जो भी पता है, इससे उसकी life complicated हो जाती है Hello friends, आज के मारी movie In Darkness, ये 2018 की एक thriller suspense movie है इस movie की ending में twisted है, तो इस वीडियो को हम तक जरूर देखेगा मैंने आपको जो story बता है, इससे और भी जादा चीज़े इस movie में है स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे request करता हूँ, अगर आपको वीडियो अचा लगता है, तो प्लीज इससे like और comment ज़रूर करतीज़ेगा अब इना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते है Movie स्टार्ट होती है, हमारी main character, जिसका नाम है Sophie का हमसे introduce होती है First scene से हमें पता चलता है कि movie स्टोडियो के लिए music composition का काम करती है इसके बाद वो किस तरीके से घर जाती है, क्या उसकी habit से इसके बार में हमें पता चलता है वो हमेशा एक coffee shop आती है, जिसके बाहर एक violin player होता है अपने लिए जब एक coffee बाई करती है, तो violin player को भी दे देती है ये दोनों अच्छे friends है, वो घर आने के बाद firstly अपने building का locker चेक करती है यही चेक करते हुए, आज उसके उसके neighbor मिली, उसके neighbor का नाम है Veronique Veronique की एक special smell थी, इसे Sophie को हमेशा पता जल जाता था, कि Veronique ही है father के बारे में जो भी बात की जाती है, क्या तुम्हें वो सच लगता है, यानि कि Veronique के father कुछ controversial चीज में फसे हुए है इसके बारे में हमें आगे पता चलेगा, Sophie कहती है, तुम्हें अपने father के बारे में क्या लगता है, यह सबसे ज़्यादा important है Sophie ने आज घर आकर practice की, रात में जब वो सो रही थी, तो उसे Veronique और उसके boyfriend का जगड़ा सुनाई दे रहा था उसकी सही से नीन नहीं हो पाई, अगली दिन जब वो घर आ रही थी, तो Veronique का सकाफ यह stairs पर था, इस सवजे सो नीचे गिर गई उसके हाथ पर चोट आ गई थी, फिर से सोफिया ने अपना locker चेक किया, जिसमें उसे letter और एक poison मिलता है poison अपने बास रख कर letter को जला देती है, रात में सोफिया से Veronique फिर से lift में मिली, Veronique किसी से भाग रही थी, पर lift की वज़े से वो बच जाती है सोफिया ने Veronique से कहा कि तुम्हारा सकाफ ये नीचे पड़ा हुआ था, Veronique कहती है मेरे लिए इसे समाल कर रखना, वैं जो send यूज करती हूँ, इसका नाम में liquid gold अब यहाँ पर Veronique जड़ा court words में पात कर रही थी, सोफिया घर में आई, तभी Veronique की उपर से चिलाने की आवाज आती है, कुछ struggle हुआ और Veronique उपर से नीचे गिर गई, उसकी date हो जाती है, पुलिस को बुलाय जाता है, सोफिय से वो question करते है, क्या तुम Veronique को जानती थी, होता है, वो सोफिय से बुचता है, क्या तुम्हें कुछ भी दिखाई नहीं देता, सोफिय कहती कि मैं थोड़ी से light sensitive हूँ, बाकि उसे कुछ भी दिखाई नहीं देता, इसके बाद हमारा और एक main character, Mark और उसकी sister Alex हमें दिखाई जाते है, Mark Veronique का boyfriend है, और उसी से वो भाग र यानि कि सोफिया के बारे में बात कर रहा था, उसे अब तक पता नहीं कि सोफिया blind है, Alex को Veronique का से एक USB चाहिए था, इस USB में बहुत ही important चीज़े है, ये USB Mark को Veronique के apartment में कहीं भी नहीं मिला, Alex Mark से कहती है, जल से जल उस USB को ढूंडो, और neighbor को मार डालो, Mark directly Veronique के dead body के पास hospital में भी पहुच गया था, उसकी सारी चीज़े चेक करता है, उसमें उसे USB कहीं भी नहीं मिला, News से हमें पता जलता है, कि Veronique के father एक बहुत ही बड़ी politician है, आज कल उनके खिलाब protest चल रहा है, क्योंकि war में उन्होंने बहुत सारे innocent लोग को मार डाला था, नेक सिन में हम देखते ह कि Mark रात में सोफिया को मारने के लिए आया हुआ है, उसे मार ही डालता, पर उसने नोडिस किया कि सोफिया कुछ भी देख नहीं सकती, सोफिया को भी पता जल गया था, कि उसके घर में कोई है, पर Mark वहाँ से चला जाता है, डिरेक्टू माइल्स है विरोनिक के बारे में information निकलवाता है सबको लग रहा था एक सूसाइड है पर अभी अभी उससे पता चला कि वेरोनिक प्रेगनन्ट थी उसने अभी अभी नोस जॉब भी करवा हुआ था यानि कि अगर वो अपने आपको इंप्रूव कर रही थी तो सूसाइड नहीं कर सकती है इसके बाद वेरोनि पता था सिस्टर कहती है तुम जादा इस बारे में सोचो मत वेरोनिक को उसके फादर ने मारा और तुम सिर्फ एक जरिया थे अब वेरोनिक को उसके फादर ने क्यूं मारा इसका रीजन उस यूएजबी में है वेरोनिक के फादर का नाम है रेडिज और उन्हीं के लिए इस काम करती है वह ही चाहते थे कि वैरोनिका की डेथ हो जाए वैरोनिका को मारने का काम उसी के boyfriend mark को दे दिया गया इस funeral पर शोफी पियानो प्ले करती है अलेक्श ने माघ से पूचा कि उस neighbor का क्या हुआ माख कहता है कि वो उसने मुझे देखा नहीं सोफी वही धून प्लेग कर रही थी जिसे वेरोनिका के फादर बच्पन में गुन-गुनाया करते थे इस बात से फादर इमोशनल होके वो सोफी को अपने साथ लेकर जाते हैं वेरोनिका की बच्पन की बाते उसे बता रहे थे बात करते करते ही र रैडिश को बताया कि पुलिश को अब भी लग रहा है वेरोनिगा की डेद एक सुसाइड थी इन्हों वरी करने के कोई भी जरूरत नहीं बात करने के बाद रैडिश फिर से सोफिया के पास आया उसे कहता है अब मुझे कुछ काम है पर मैं तुमसे फिर से मिलना चाहूंगा सोफिय भी इसके लिए हा कहती है अब यहां से जाने के लिए सोफिय को एक प्रॉल्म है उसका पॉईजन नीचे ही पड़ा हुआ है उसने पॉईजन का छोटा सा कंटेनर ब्रेक कर दिया जाते वक्त अपने शैंपियन का गलास नीचे गिरा देती है जिससे सब काच में उस इशु देने में हेल्व की जाते जाते सोफिय गयती है इस तुमारे बहुत अच्छे है सोफिय कुछ भी देख नहीं सकती तो एलेक्स इस बात को मजाग में लेती है रात में घर जाते हो सोफिय का रस्ता कुछ गुंडों ने रोक लिया सोफिय उन्हें सब कुछ पैसे आपना हाथ देता है कहता है मैं तुम्हें हट नहीं करूंगा इसके बाद यह दोनों कैफे में आए सोफी मार्क से बुशती है क्या तुम रात में ऐसे स्टीट से घुमते रहते हो मार्क कहता है कि मैं मेरी सिस्टर के साथ एक सिकुरिटी फर्म में हूँ जो भी हुआ यह सिर्फ एक कोइंसिडन्स था वो सोफी से कहता है तुम्हें इस इंसिडन्स के बारे में पुलिस को बता देना चाहिए सोफी कहती है मैं फिर से पुलिस से डील नहीं करना चाहती है उसने का कि आभी अभी वेरोनिक की डेथ हुए तो बुलिस ने मुझे question किया था Mark पुछता है कि तुमने क्या बताया Sophie कहती है मुझे कुछ भी सुनाई भी नहीं दिया था मैं headphone लगा कर गाने सुन रही थी बुलिस को भी उसने कुछ भी बताया नहीं था वो गहती कि मेरे बास वेरोनिक का सकाफ है मैंने इसके बारे में भी उन्हें कुछ भी नहीं बताया मैं नीचे गिर गई थी वो इसी वज़े से इस सकाफ पर मेरा blood लगा था Sophie जब कैफे से बाहर जाती है तो उसके फ्रेंड को कहती है कि अगर या आदमी फिर से तुम्हें दिखा तो सैड सा म्यूजिक चलाना Sophie को रात में उसके बचपन के ट्रामेटिक सपने याद आते है अगली सुबा जब Sophie पियानो बजा रही थी तो उसने नोटिस किया वेरोनिका ने अपना USB उसके पॉकिट में डाल दिया था बनने से पहले लास्ट टाइम उसने बोला था उसका सेंट लिक्विड गोल्ड है यही उस USB का पास्वर्ड भी है Sophie से मिलने के लिए फिर से डिरिक्ट टू माइल्स आये या तुम्हें उस इंसिटन्ट के बारे में और भी कुछ याद आया Sophie कहती कि मुझे कुछ भी पता नहीं है इसके बाद Sophie और एक कैरेक्टर से मिलती है इसका नाम है नील नील उसे कहता है कि अब तुम्हें गायब हो जाना चाहिए तुम्हारा मिशन कॉम्परमाइस्ट हो चुका है इसका मतलब है Sophie एक इंटलीजन्स की कमपनी के लिए काम करती है रैडिश को मारना है उसका मिशन था Sophie कहती कि मैं इस तरह से अब पीछे नहीं अट सकती यहाँ दगाने के लिए मैंने बहुत सारे सैक्रिफाइजिस किया है रैडिश को मारना यह उसके लिए परसनल है वो गैती कि मेरे पास और एक वे है मैं रैडिश को मार सकती हूँ अपने पास की USB ट्राइव और पासवाड उसने नील को दे दिया नील और सोफिया की बीच की रिलेशनशिप एक फादर डॉटर की तरह है इसलिए नील उसके लिए बहुत ज़ादा वरी करता है अचानक से रस्ते से चलते हुए सोफिया को एक वैन में डाल कर ले जाया जाता है उसे बान कर कुछ लोग टॉर्चर कर रहे थे उसे पूछते हैं तुम्हें USB के बारे में क्या पता है वो उने कुछ भी नहीं बता दिये वो उसे मार डाल दे तब ही मार्क वहाँ पहुश गया सबको मार डाल कर वो सोफिय को बचा लेता है वो कहता है तुम्हारे बास की USB तुम्हारे लाइफ के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टन्ट है वो USB तुम मुझे दे दो सब कुछ ठीक हो जाएगा मार्क भी सोफिया को जबरदस्ती लेकर जा रहा था सोफिया स्ट्रगल करती है तो मार्क कहता है मैं तुम्हारे बारे में सोच रहा हो सोफिया मानती नहीं आस्वास पुलीस थे तो उनसे उसने हेल्प मांगे मार्क फिर यहाँ से चला जाता है सोफिया इंजोर थी तो उसे होस्पिटल में एडमिड करते है उसे नील मिलने के लिए आया वो गहता है कि जो USB तुमने मुझे दी थी यह सबसे जादा important है रैडिज ने जो भी किया था और जो भी उसको operation चल रहा है इसके बारे में सब कुछ information इस USB में है अगर यह USB किसी को मिलती है तो रैडिज को replace कर सकता है यह USB चुराने की पीछे दो लोग थे एक ती विरोनिका उसका code name था gold दूसरा जो है उसका code name है silver उसके बारे में उन्हें अब तक पता नहीं विरोनिका कहती है कि मैं silver के पास बोच जाऊंगे नील कहता है इन code की वज़े से तुम रैडिज तक बोच सकती हो हॉस्पिटल से भागने का रास्ता बता कर नील वहाँ से जला गया इस टाइम नील की दविद बहुत ही खराब थी वो अपने medicine भी नहीं ले रहा था सोफिया जब घर पर आई तो उसका पुरा घर तहसनेस पड़ा हुआ था उसे सैड से वाइलन की आवाज सुनाए देती है सोफिया ने अपने फ्रेंड को कहा था कि अगर ओ मार्ग को देखे तो सैड सा वाइलन बजाए सोफिया भी मार्ग को मैसेज दे देती है कि उसे आकर मिले सोफिया भी मार्ग के फ्लैट में बैलकनी के पास खड़ी थी जब मार्ग वहाँ पहुचता है तो सोफिया ने पूछा जब तूने भी मारा था तो क्या वो वही खड़ी थी मार कहता है भी मेंडल हालत सही नहीं थी मुझे उसे मारने के लिए भीजा तो गया था पर मैंने उसे नहीं मारा वो चाहती थी कि मैं उसके साथ भाग जाओ पर मैं कर नहीं सकता था वो प्रेगनन्ट थी और मुझे पनिश करने के लिए उसने सुसाइड कर ली सोफिय मार्ग के पास आकर गयती है जब मैं छोटी थी तो मेरे फादर मुझे और मेरे सिस्टर को दोनों को ब्लाइंड फोर्ड करकर पियानो सिखाया करते थे यानि कि सोफिय की सिस्टर को पता हो कि ब्लाइंड होना क्या होता है सोफिय के पास का वहरोनिक का सकाफ लेकर वो मार्क के आखों पर बांधी है इसके बाद वो उसके साथ इंटिमेट हो गई इंटिमेट होने के बाद सोफिया मार्क से यहती है कि मैं बोसनी आके एक छोटी से विलेज में रहा करती थी एक दिन सर्वियन मिलिटरी जाई और उन्होंने मेरे पूरी फैमिली को मार डाला वो चिप गई थी इसलिए बज़ गई उस मिलिटरी का बोस रैडिश था मार्क सोफिया से कहता है तुम बदला लेना चाती हो पर इससे भी तुमें कुछ भी हसिल नहीं होगा अब जो तुमारे अंदर का डाकनिस है वो और भी जादा बढ़ जाएगा सोफिया मार्क से कहती है मुझे तुमारी सिस्टर से मिलना है सोफिया ने फिगर आउट कर लिया था ये मार्क की सिस्टर ही वेरोनिका के साथ काम कर रही थी सोफिया मार्क से कहती है तुम्हारी सिस्टर को जाकर बताओ कि मैं उसी USB दे सकती हूँ यह दोनों एक जगा पर मिले और सोफिया ने एलेक्स को USB दे दिया सोफिया ने अपने पास भी एक कॉपी रखी है एलेक्स पुछती है तुम्हें इसके बदले में चाहिए क्या सोफिया ने कहा मुझे रैडिश के साथ अकेले में टाइम चाहिए यानि कि उसे मार सके सोफिया एलेक्स को ब्लैक मेल करती है एलेक्स के पास और भी कोई चॉइस नहीं था अगर इसा उसने नहीं किया तो सोफिया उसके बारे में सब कुछ रैडिश को बता देगी वेरोनिका के फ्यूनरल पर एलेक्स सोफि और रैडिश के गाड़ी में मिटिंग फिक्स करती है फ्यूनरल के बाहर भी रैडिश के लिए प्रोटेस्ट चल रहा था रैडिश सोफिया से कहता है कि लोगों के मरने से मुझे कुछ भी फरक नहीं परता लोग छुबने की कोशिश करते है पर मैं उन्हें धोन कर मार डालता हूँ सोफिया के फैमिली को भी इसी तरीके से उसने मार डाला था तो सोफिया इस बात से छिट गई वो चाको से अभी क्या भी रैडिश को मारने की कोशिश करती है पर रैडिश उसे रोक लेता है वो कहता है तुम में ये जो सब डेरिंग है ये तुम्हारे फादर से नहीं आती रैडिश को सोफिया के बारे में सब कुछ पता है उसने सोफिया को कहा एक दिन में तुम्हारी मदर को जंगल में लेकर गया था मैंने जबर्दस्ति उसका रेप किया मैं पाउरफुल हो इस वज़े से तुम्हारी मदर ने कुछ भी नहीं कहा यानि कि रैडिश सोफिया को बता रहा था कि उसकी डॉटर है जिस दिन रैडिश ने सोफिया की फैमिली को मार डाला था उस दिन मारने से पहले उसने सोफिया की मदर का फिर से रेप किया था इस सब बात पता चलने के बाद सोफिया और भी ज़्यादा खुसा हो गई उसे मारने की बहुत कुशिश करती है पर मार नहीं पाती है रैडिज उसे गाड़ी से बाहर निकाल देता है हमें एक फ्लैश बैक से पता चलता है उस वार में नील नहीं सोफिया को बचाया हुआ था वो नील को हेल्प करने के लिए कॉल करती है पर उसकी बिमारी की वज़े से उसकी डेत हो गई थी नील की असिस्टर ने सोफिय से का तुमारे इस कंट्री से भाग जाने के लिए नील ने कुछ प्लैंस किये थे अगर तुम चाहो तो जल्दी से भाग सकती हो सोफिय बदला लिये भी ना कही भी जान नी सकती वो हेल्प मांगने के लिए पुली स्टेशन आई हुई थी पर अपना माइंड उसने चेंज कर दिया माइल्स को जब इसके बारे में पता चला तो सोफिया से मिलने के लिए आता है उसे सब कुछ बताने के लिए कह रहा था तो सोफिया कुछ भी बताती नहीं माइल्स ने का तुम भी मिस्ट्री बॉक्स की तरह हो और अन्द तग उसके बारे में जान ही लेगा रात में रैडिज एलेक्स को अपने पास बुलाता है उसे पता चल गया था कि अलेक्स उसे धोका दे रही थी अलेक्स ने जब रियलाइस किया कि वह डेनजर में है तो जल्दी से बहाँ से भाग जाती है रात मैं अलेक्स मांक से मिली उससे कहती है मुझे इस कंट्री से निकल जाने के लिए help करो वरना Radish मुझे मार डालेगा Mark उसे help नहीं करना चाता था तो Alice कहती है Family के लिए तुम्हे help करना ही पड़ता है Mark ने अपने बेबी की सोनोग्राफिक की फोटो Alice को दिखाई वो कहता है Family की वज़े से ही मैं अब तुम्हे help नहीं करूँगा Alice की वज़े से वेरोनिका की डेथ हुई इसी का बदला वो Alice से ले रहा था Mark की help नहीं करने की वज़े से Alice को उसका driver ही मार डालता है रात में जब Sophie घर पर अकेली थी तो उसके बास Radish आया वो कहता है कि इतनी अजीब बात है मेरी दोनों डॉटर्स मुझे मारना चाहते थी वो बीचे से आकर Sophie का गला दबाने लग जाता है Mark को पता है कि Sophie डेंजर में है तो उसे बचाने के लिए वो भी बिल्डिंग में आ गया Radish की बहुत सारे आदमी नीचे थे तो इन सब से वाइट करता है Radish और Sophie में फाइट हुई Radish Sophie को मार ही डालता उसे पहले Alice ने उसे बचा लिया जिस तरीके से Veronika की उपर से नीचे गरकर डेथ हुई थी उसी तरीके से Mark भी Radish को मार डालता है इस फाइट में Mark भी इंजोर हो गया था Sophie आने देखा वो इसे help करने लग गई उसने first time मूवे में कुछ देखा था Mark realize करता है इस सोफिय सब कुछ देख सकती है वो से कहता है कि जल्दी से आसे भाव जाओ वरना पुलिस तुमें भी पकड़ लेंगे तुम हर किसी को नहीं बचा सकते अब हमें पता चलता है सोफिया first time से Mark को use कर रही थी Mark ने जब उसका पीछा किया तो उसे उसके बारे में सब कुछ पता था उस पर कोई शक ना करे इसलिए वो blind है इसका pretend कर रही थी वो सही तरीके से pretend कर सकती है क्योंकि बचपर में उसकी sister blind थी उसने previously मुवी में Mark से कहा था मेरे फादर मुझे और मेरी sister को blindfold लगा कर training दिया करते थे सोफिया की sister blind थी तो फादर चाहते थे सोफिया को भी पता हो इस blind होना क्या होता है इसी वज़े से blind होकर सोफिया अपने lifestyle continue कर सकती थी इसी को इस पर शक भी नहीं गया सोफिया जल्दी से यहां से चली की डिरेक्ट्टू माइल्स भी इस crime scene तक भोच गया वो सोफिया को यहां से जाते होए देखता है अगर हो चाहता तो उसे रोक पाता पर यहां जो भी हुआ इसके बारे में उससे पूरा idea है उससे पकड़ने की कोई भी कोशिश नहीं करता इसी तरहीं से इस movie का end हो जाता है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी movies लेकर आत रहता हो तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर दीजे हम फिर से मिलेंगे और एक निमोई के साथ तब तक लिए thank you आप अपने आपका खैल रखे है